दूसरा शम्वल अध्याबीस कुल्पद छब्वीस वहां सैयोग से शेबा नाम एक बिन्यामी नी था वे ओच्छा पुरुष विक्री का पुत्र था वे नरसिंगा फूक कर कहने लगा दाउद में हमारा कुछ अंश नहीं और ना येशे के पुत्र में हमारा कोई भाग है हे इस्राइलियो अपने अपने डेरे को चले जाओ इसलिए सब इस्राइली पुरुष दाउद के पीछे चलना छोड़कर विक्री के पुत्र शेबा के पीछे हो लिए परंतु सब यहुदी पुरुष यर्दन से यरुशलेम तक अपने राजा के संग लगे रहे तब दाउद यरुशलेम को अपने भवन में आया और राजा ने उन दस रखेलियों को जिने वे भवन की चौकसी करने को छोड़ गया था अलग एक घर में रखा और उनका पालंपोशन करता रहा परंतु उनसे सहवास ना किया इसलिए वे अपनी अपनी मिर्तु के दिन तक बिधवापन की इसी दशा में जीवित ही बंद रही तब राजा ने अमासा से कहा यहुदी पुर्शों को तीन दिन के भीतर मेरे पास बुलाला और तू भी वहाँ उपस्तित रहना तब अमासा यहुदीयों को बुलाने गया परंतु उसके ठहराए हुए समय से अधिक रह गया तब दाउद ने अबिशे से कहा अब विक्री का पुत्र शेबा अप्शलों से भी हमारी अधिक हानी करेगा इसलिए तू अपने प्रभू के लोगों को लेकर उसका पीछा कर ऐसा ना हो कि वहे गड़वाली नगर पाकर हमारी दृस्ति से छिप जाए तब यो आपके जन्द और करेती और पलेती लोग और सब शूरवीर उसके पीछे हो लिए और बिक्री के पुत्र शिवा का पीछा करने को यरुश्लेम से निकले वे गिबोन में उस भारी पत्थर के पास पहुँचे ही थे कि अमासा उनसे आमिला यो आप तो योदा का वस्तर फेंटे से कसे हुए था और उस फेंटे में एक तलवार उसकी कमर पर अपने ही मयान में बंदी हुई थी और जब वे चला तब वे निकल कर गिर पड़ी तो योआप ने अमासा से पूछा हे मेरे भाई क्या तु कुछ अजसे है तब योआप ने अपना दहना हाथ बढ़ा कर अमासा को चूमने के लिए उसकी डाड़ी पकड़ी परन्तु अमासा ने उस तलवार की कुछ शिंताना की जो योआप के हाथ में थी और उसने उसे अमासा के पेट में भूग दी जिससे उसकी अंत्रिया निकल कर धर्ती पर गिर पड़ी और उसने उसको दूसरी बार ना मारा और वह मर गया तब योआप और उसका भाई अभीशे बिक्र के पुत्र शिवा का पीछा करने को चले और उसके पास योआप का एक जवान ख़ड़ा होकर कहने लगा जो कोई योआप के पक्ष और दाओत की और का हो वह योआप के पीछे हो ले अमासा तो सड़क के मद्धे अपने लोहू में लोट रहा था तो जब उस मनुश्य ने देखा कि सब लोग खड़े हो गए हैं तब अमासा को सड़क पर से मैदान में उठा ले गया और जब देखा कि जितने उसके पास आते हैं वे खड़े हो जाते हैं तब उसने उसके उपर एक कपला डाल दिया उसके सड़क पर से सरकाई जाने पर सब लोग बिक्री के पुत्र शेबा का पीछा करने को योआप के पीछे हो लिये और वह सब इसराइली गोत्रों में होकर आबेल और बेतमाका और बेरियों के देश तक पहुचा और वे भी इखटे होकर उसके पीछे हो लिये तब उन्होंने उसको बेतमाका के आबेल में घेल लिया और नगर के सामने ऐसा दंदमा बादा कि वह शेहरपना से सट गया और युआब के संग के सब लोग शेहरपना को गिराने के लिए धका देने लगी तब एक बुद्धिमान इस्तरी ने नगर में से पुकारा सुनो सुनो युआब से कहो कि यहां आए ताकि मैं उससे कुछ बाते करूँ जब युआब उसके निकट गया तब इस्तरी ने पूछा क्या तू युआब है उसने कहा हाँ मैं वही हूँ फिर उसने उससे कहा अपनी दासी के वचन सुन उसने कहा मैं तो सुन रहा हूँ वह कहने लगी प्राचीन काल में तो लोग कहा करते थे कि आवेल में पूछा जाए और इसरिती जगड़े को निप्टा देते थे मैं तो मेल मिलाब वाले और विश्वास्योग इस्राइलियों में से हूँ परंतु तू एक प्रधान नगर नाश करने का यतन करता है तो यहवा के भाग को क्यों निगल जाएगा युवाब ने उत्तर दे कर कहा यह मुझसे दूर हो दूर कि मैं निगल जाऊँ वानाश करो बात ऐसी नहीं है शेबा नाम एप्रेम के पहड़ी देश का एक पुरुष जो विक्री का पुत्र है उसने दाउद राजा के विरुद हाथ उठाया है सो तुम लोग केवल उसी को सौंदो तब मैं नगर को छोड़ कर चला जाऊँगा इस्तरी ने यो आप से कहा उसका सिर शेहरपना पर से तेरे पास फैंक दिया जाएगा तब इस्तरी अपनी बुद्धिमानी से सम लोगों के पास गई तब उन्होंने विक्री के पुत्र शेवा का सिर काटकर योआप के पास फैंक दिया तब योआप ने नरसिंगा फूका और सब लोग नगर के पास से अलग अलग होकर अपने अपने डेरे को गए और योआप यरुशलेम को राजा के पास लोट गया योआप तो समस्त इसराइली सेना के उपर प्रधान रहा और यहोयादा का पुत्र बनाया करेतियों और पलेतियों के उपर था और अदोराम बेगारों के उपर था और अलिहूत का पुत्र यहोशापाद इतिहास का लेखक था और शेया मंत्री था और सादोग और अबियातार यहां जग थे और याइवी ईरा भी दाउत का एक मंत्री था दूसरा शम्गल अद्धाबीस को अबियातार यहां जग थे